तो आज बहत्तरवां गणतंत्र दिवस देश मना रहा है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल भी जगदलपुर में तिरंगा फहराएंगे। जगदलपुर के lalbagh में ध्वजारोहण करेंगे। शहीद स्मारक पर शहीदों को श्रद्धांजलि देंगे। गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू रायपुर में ध्वजारोहण करेंगे। रायपुर के मिनी स्टेडियम में तिरंगा फहराया जाएगा। कार्यक्रम के दौरान कोरोना गाइडलाइन का भी पालन करना होगा। T S Singhdeo Chakrapani parade ground में ध्वजारोहण करेंगे। तो आज शहीदों को शहीद स्मारक पर श्रद्धांजलि भी दी जाएगी। इसके अलावा मुख्यमंत्री के साथ साथ कैबिनेट मंत्री भी अलग अलग जगहों पर ध्वजारोहण करेंगे। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जगदलपुर में तिरंगा फहराएंगे। जगदलपुर के lalbagh में ध्वजारोहण होगा। शहीद स्मारक पर शहीदों को श्रद्धांजलि भी दी जाएगी। इसके साथ साथ गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू रायपुर में ध्वजारोहण करेंगे। T S Singhdeo Chakrapani parade ground में ध्वजारोहण करेंगे। गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू रायपुर में ध्वजारोहण करेंगे। मिनी स्टेडियम में कार्यक्रम होगा जहां पर तिरंगा फहराया जाएगा। इसके अलावा मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जगदलपुर में आज तिरंगा फहराएंगे। आदित्य नामदेव हमारे संवाददाता ज्यादा जानकारी के साथ जगदलपुर से हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं। आदित्य, जगदलपुर में मुख्यमंत्री आज झंडा फहराएंगे, किस तरीके की तैयारियां वहां आपको नजर आ रही हैं और हर बार गणतंत्र दिवस जब मनाया जाता है उससे इस बार क्या अलग है, क्योंकि कोरोना काल भी है।
ये गरिमामयी कार्यक्रम ठीक नौ बजे यहाँ आरंभ होगा।
देखिए, पहले एक बात मैं क्लियर कर दूं, राज्यपाल रायपुर में झंडा फहरा रही हैं, ताम्रध्वज साहू रायपुर में झंडा नहीं फहरा रहे हैं।
प्रेस एवं संपर्क कृपया
हम्म
छत्तीसगढ़ में देखिए, जब भी गणतंत्र दिवस होता है, राजधानी रायपुर है, चूंकि राजधानी रायपुर में राज्यपाल ध्वजारोहण करती हैं, गृह मंत्री जो है महासमुंद में ध्वजारोहण करेंगे, टीएस सिंहदेव बलौदाबाजार में ध्वजारोहण करेंगे।
तुरंत ही मंच के द्वारा।
और मैं इस वक्त जहां पर खड़ा हूं जगदलपुर के lalbagh स्टेडियम, यहां पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ध्वजारोहण करेंगे। ये पीछे आप देख सकते हैं मेरे, गणतंत्र दिवस अमर रहे। हालांकि बहुत ज़्यादा कार्यक्रम आज नहीं है, जैसे ही मंच पर पहुंचेंगे परेड की सलामी लेंगे और निश्चित तौर पर सबसे पहले यहाँ पर भाषण होगा उनका। शहीद परिवार चूंकि बस्तर है, बस्तर में नक्सली नक्सली हमले में जितने लोग शहीद हुए उनके परिवार से जो है मुलाकात वो करेंगे और उसके बाद फिर सीधा यहाँ से रवाना हो जाएंगे। तो बहुत डिटेल कार्यक्रम नहीं है यहाँ पर, चूंकि कोविड नाइन्टीन की गाइडलाइन का भी पालन किया जा रहा है, इसलिए लगभग लगभग 45 मिनट के आसपास ये कार्यक्रम होगा। आ, उसके अलावा अगर बाकी आप लोगों की बात करेंगे तो टी एस सिंहदेव जो हैं बलौदाबाजार, ताम्रध्वज साहू महासमुंद, और इसके अलावा जो है रविंद्र चौबे वो दुर्ग में, और स्कूल शिक्षा मंत्री प्रेम साय सिंह टेकाम राजनांदगांव में, कवासी लखमा कांकेर में, अलग अलग मंत्रियों को अलग अलग जगह की जवाबदारी दी गई है। अमरजीत भगत को बालोद में, जहां जहां के जो जो प्रभारी मंत्री हैं उनके प्रभार के जिले में उनको ध्वजारोहण की जवाबदारी दी गई है। चूंकि गणतंत्र दिवस है, आज पुलिस मेडल दिए जाते हैं, तमाम चीजें होती है, ये राज्यपाल की तरफ से होगा। राज्यपाल रायपुर के पुलिस परेड ग्राउंड पर परेड की सलामी लेंगी और उसके बाद उनका भाषण भी होगा वहाँ पर और शहीद परिवारों से भी वो मुलाकात करेंगे और उसके बाद जो है वो सम्मान भी होता है पुलिस अधिकारियों का, कर्मचारियों का, जिन्होंने बेहतर काम किया है। राष्ट्रपति के नाम जो गारंटी अवार्ड्स होते हैं, वीरता पुरस्कार होता है, वो सभी उनको दिया जाएगा। तो ये दो जगह के प्रोग्राम महत्वपूर्ण हैं। राजधानी रायपुर में राज्यपाल ध्वजारोहण करेंगी और lalbagh जगदलपुर जहां पर मैं मौजूद हूं, यहां पर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल आठ बजकर उनसठ मिनट पर यहां पर पहुंचेंगे और नौ बजे शार्प ध्वजारोहण यहाँ से करेंगे और उसके बाद उनका एक भाषण होगा, शहीद परिवारों के साथ मुलाकात होगी और इसके बाद यहाँ पर एक दलपत सागर करके एक तालाब है, वहाँ पर नौकायान प्रतियोगिता है, उसका भी वहाँ पर वहाँ पर भी वो उसमें कार्यक्रम में शरीक होंगे।
हम्म।
उसके बाद एक गौठान देखने वो जाएंगे और उसके बाद कोंडागांव के लिए रवाना हो जाएंगे। तो आज जो है वो कोंडागांव दोपहर में पहुँच जाएंगे, आज और कल का कोंडागांव दौरा और परसों फिर कांकेर का भी उनका दौरा है। तो ये बस्तर का लगातार दौरा और 28 तारीख को फिर वो शाम तक रायपुर लौटेंगे क्योंकि यूनिफाइड कमांड की बैठक है, नक्सल मुद्दे को लेकर बहुत महत्वपूर्ण होती है, मुख्यमंत्री उसके अध्यक्ष होते हैं, तो फिर उस बैठक में शामिल होंगे। आज लाल परेड ग्राउंड में मुख्यमंत्री यहाँ ध्वजारोहण कर रहे हैं और शुरू से छत्तीसगढ़ की परिपाटी रही है कि स्वतंत्रता दिवस के दिन रायपुर में मुख्यमंत्री ध्वजारोहण करते हैं और गणतंत्र दिवस के दिन रायपुर में राज्यपाल जो है वो ध्वजारोहण करती है।
हम्म।
मुख्यमंत्री बस्तर में करते हैं छब्बीस जनवरी को और इसी बस्तर में चूंकि कल से बस्तर में है, काफ़ी लोगों से मुलाकात भी हुई है, कल बहुत सारे कार्यक्रम भी थे, बच्चों के साथ क्रिकेट भी उन्होंने खेला। उसके अलावा यहाँ पर जो ग्रंथालय बना है उस ग्रंथालय का भी अवलोकन किया, इंग्लिश मीडियम जो स्कूल है उन बच्चों के साथ भी मुलाकात की। तो कल और आज ये पूरा दो दिन उन्होंने बस्तर के जगदलपुर को दिया है और इसके बाद फिर कांकेर, कोंडागांव और कांकेर की बारी। तो आज महत्वपूर्ण है, ध्वजारोहण यहीं से करेंगे ठीक आठ बज के उनसठ मिनट पर और उसके बाद उनका भाषण भी होगा और हम सबको उम्मीद है कि भाषण में नक्सलियों पर करारा प्रहार हो, क्योंकि नक्सल घटना और नक्सली किसी के फेवरेबल नहीं होते।
हम्म।
देखिए नुकसान सबसे ज़्यादा कांग्रेसियों का ही किया है। झीरम हमला अगर आप याद करें 25 मई 2013 को जो झीरम हमला हुआ था उसमें कांग्रेस की पूरी टॉप लीडरशिप खत्म हो गई थी और उसके जिम्मेदार केवल और केवल नक्सली थे।
हम्म।
और आज इस मंच के माध्यम से हम वही इंतजार करेंगे कि मुख्यमंत्री क्या घोषणा करते हैं नक्सलिज्म के खिलाफ। तो फिलहाल ये कार्यक्रम जो है आठ बज के उनसठ मिनट पर मुख्यमंत्री के आगमन के साथ शुरू होगा।
हम्म। बिल्कुल, ये देखना होगा कि मुख्यमंत्री की ओर से क्या घोषणा की जाती है। इसके साथ साथ मुख्यमंत्री के साथ साथ कौन कौन वहां पर मौजूद रहेंगे, क्या आज पूरा कार्यक्रम रहने वाला है, उसके बारे में जानकारी।
बिल्कुल, देखिए मुख्यमंत्री भूपेश बघेल यहाँ पर मौजूद रहेंगे और अलग अलग मंत्रियों को अलग अलग जिलों की जवाबदारी दी गई है। मैं जैसे कि मैंने बताया, टी एस सिंहदेव बलौदा बाजार, बालोद में अमरजीत भगत, जांजगीर चांपा में चरणदास महंत जो कि विधानसभा अध्यक्ष हैं, अलग अलग लोगों को अलग अलग जवाबदारी दी गई है।
हम्म। हम्म।
महासमुंद जाएंगे गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू। चूंकि बहुत महत्वपूर्ण होता है ध्वजारोहण कैबिनेट मंत्री और संसदीय सचिवों के द्वारा किया जाता है, तो अलग अलग जवाबदारी सबको सौंपी गई है। मुख्यमंत्री के साथ यहाँ पर जो स्पेशल डीजी है नक्सल ऑपरेशन वो मौजूद रहेंगे, आईजी इंटेलिजेंस, आईजी बस्तर और बस्तर के जिस जिले हैं उन सब के जो एसपीज हैं वो भी उम्मीद है कि यहाँ पर प्रोग्राम के समय आठ बजकर उनसठ मिनट तक सब पहुँच जाएंगे, क्योंकि बस्तर बस्तर मतलब बस्तर संभाग, ये पूरे आठ जिलों का प्रतिनिधित्व ये बस्तर करता है और सभी नक्सल प्रभावित जिले हैं। और नक्सल प्रभावित जिले में ध्वजारोहण का संदेश बिल्कुल साफ होता है कि लाल आतंक के खिलाफ छत्तीसगढ़ सरकार खड़ी, और हम सब भी उम्मीद कर रहे हैं कि इस लाल आतंक पर कितना गहरा प्रहार यहाँ से मंच के माध्यम से मुख्यमंत्री भूपेश बघेल करते हैं।
यह मंच
क्योंकि बस्तर में दो ही चीज़ों की सबसे बड़ी दिक्कत, एक तो सबसे बड़ी दिक्कत बस्तर में यह है कि बस्तर में कुपोषण की बड़ी समस्या है, बच्चे जो हैं कुपोषित बहुत पाए जाते हैं, उनके लिए क्या बेटरमेंट हो सकता है, और दूसरी नक्सल समस्या।
हम्म।
ये दो समस्याएं अगर बस्तर से हल हो गई तो बस्तर से खूबसूरत कोई दूसरा संभाग नहीं है, कोई दूसरा जिला नहीं है इन आठ जिलों में से, क्योंकि इतना ज़्यादा खूबसूरत है लेकिन नक्सली साये के चलते ये डेवलप नहीं कर पाया है। आज भी विकास के रास्ते से कहीं बहुत दूर बस्तर आज भी है। तो उम्मीद यही कि विकास के रास्ते बस्तर पर आएं और मंच के माध्यम से जो भी घोषणा हो इस पूरे बस्तर के लिए वो आने वाले समय में मील का पत्थर साबित हो।
हम्म। हम्म बिल्कुल ये देखना होगा, क्योंकि घोषणा तो पहले भी हुई है आदित्य, कई बार घोषणाएं भी की गई, विकास की बातें भी की गई, लेकिन विकास हो नहीं पाया, नक्सलवाद पनपता गया। लेकिन देखना ही होगा कि मुख्यमंत्री की ओर से आज क्या घोषणा की जाती है। आज गणतंत्र दिवस का मौका है, जहां पर आज शहीदों को भी मुख्यमंत्री याद करेंगे, उसके लिए कहीं श्रद्धांजलि देने के लिए क्या मुख्यमंत्री पहुंचेंगे, कितने बजे पहुंचेंगे, क्या जानकारी?
बिल्कुल देखिए, पहले मैं आपको बता दूं जहां पर मैं मंच पे खड़ा हूं इसके ठीक बाईं तरफ, आपके बाईं तरफ जहां से कैमरा आप देखेंगे वहां पर शहीद परिवारों को बैठाया गया और उन परिवारों से वो मिलेंगे और उसके बाद शहीद वाटिका है यहीं पर नज़दीक, वहां पर जाएंगे और शहीदों को नमन भी करेंगे, उनको श्रद्धांजलि भी देंगे।
हम्म।
और उसके बाद जो मैंने बताया नौकायान वाला कार्यक्रम है, फिर गौठान देखने का कार्यक्रम, तो ये तमाम कार्यक्रम आज बैक टू बैक उनके लगे हुए हैं। सबसे महत्वपूर्ण कार्यक्रम यही है आज, क्योंकि आज गणतंत्र दिवस है, शहीद परिवारों से मिलना और जो यहाँ पर शहीद वाटिका बनाई गई है वहाँ पर जाकर, चूँकि झीरम के जितने भी शहीद थे, नंद कुमार पटेल, विद्याचरण शुक्ल, जितने भी बड़े नेता थे, उदय मुदलियार, उन सब का भी यहाँ पर जो है वो मॉन्यूमेंट बनाया गया है, वहाँ पर भी वो जाएंगे और सभी को श्रद्धांजलि भी देंगे। तो जितने शहीद हुए हैं अभी तक बस्तर में, उन सभी जवानों को, और चूंकि 25 मई 2013 को बड़ा झीरम हमला भी हुआ था जिसमें कांग्रेसी नेताओं की शहादत हुई थी, उन सभी को भी श्रद्धांजलि आज वो अर्पित करेंगे। फिलहाल आठ बजकर उनसठ मिनट के आसपास lalbagh परेड ग्राउंड में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल पहुंचेंगे।
ठीक है।